ये एक बंदा जो कांग्रेस सोशल मीडिया से फॉर्मली है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर्स उनको फॉलो करते हैं। कांग्रेस की सोशल मीडिया के जो बहुत सारे आ, मतलब सीनियर इंपॉर्टेंट लोग हैं उसको फॉलो करते हैं। वो लगातार गंदे शब्दों से मेरे ऊपर, मेरा फादर को ऊपर अटैक कर रहे थे और उसमें से मतलब सेक्सुअल एलिगेशंस, कैरेक्टर असैसिनेशंस, ये भी इंसिनुएट करना कि प्रणब मुखर्जी एक सेक्सुअली परवर्ट थे। तो इस तरह के ये मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। आप जो भी कह सकते हो कि प्रणब मुखर्जी, राहुल गांधी की कांग्रेस शायद सोचते हैं कि ये कांग्रेस गांधी परिवार की एक जमींदारी है और जिसको भी जो मर्जी में वो दे दे, कोई मेरिट की, किसी की मेरिट की जरूरत नहीं है, जिसको उनका मर्जी मन चाहे दे दे। तो ये तक भी बोला गया कि तेरे बाप क्या एक काउंसिलर की चुनाव जीत, जीत सकते हैं? और uh, मेरा फादर के बारे में मतलब almost insinuating that he was a sexual pervert, you know. So ये मतलब बर्दाश्त मैं करूंगी भी नहीं और किसी को भी करना नहीं चाहिए। तो इसलिए मैंने डिसाइड किया कि ये लेटर मैं लिखूं। और राहुल गांधी न्याय का बात करते हैं, तो पहले तो न्याय अपने जो उनके आसपास के लोग हैं उनके द्वारा जो अन्याय हो रहे हैं पहले उसको वो ठीक करे, तो फिर फिर जाके जनता को सामने न्याय की बात करे। इस तरह की भाषा से अपने ही लीडर को और उनकी बेटी को इस तरह की भाषा से सेक्सुअल अब्यूज किए जा रहे हैं। अभी अभी तक जितना मेरे नॉलेज में है इसका कोई कंडेमनेशन भी नहीं आया।
मैम ये कितने टाइम से?
ये एक बंदा जो कांग्रेस सोशल मीडिया से फॉर्मली है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर्स उनको फॉलो करते हैं। कांग्रेस की सोशल मीडिया के जो बहुत सारे आ, मतलब सीनियर इंपॉर्टेंट लोग हैं उसको फॉलो करते हैं। वो लगातार गंदे शब्दों से मेरे ऊपर, मेरा फादर को ऊपर अटैक कर रहे थे और उसमें से मतलब सेक्सुअल एलिगेशंस, कैरेक्टर असैसिनेशंस, ये भी इंसिनुएट करना कि प्रणब मुखर्जी एक सेक्सुअली परवर्ट थे। तो इस तरह के ये मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। आप जो भी कह सकते हो कि प्रणब मुखर्जी, राहुल गांधी की कांग्रेस शायद सोचते हैं कि ये कांग्रेस गांधी परिवार की एक जमींदारी है और जिसको भी जो मर्जी में वो दे दे, कोई मेरिट की, किसी की मेरिट की जरूरत नहीं है, जिसको उनका मर्जी मन चाहे दे दे। तो ये तक भी बोला गया कि तेरे बाप क्या एक काउंसिलर की चुनाव जीत, जीत सकते हैं? और uh, मेरा फादर के बारे में मतलब almost insinuating that he was a sexual pervert, you know. So ये मतलब बर्दाश्त मैं करूंगी भी नहीं और किसी को भी करना नहीं चाहिए। तो इसलिए मैंने डिसाइड किया कि ये लेटर मैं लिखूं। और राहुल गांधी न्याय का बात करते हैं, तो पहले तो न्याय अपने जो उनके आसपास के लोग हैं उनके द्वारा जो अन्याय हो रहे हैं पहले उसको वो ठीक करे तो फिर फिर जाके जनता को सामने न्याय की बात करे। इस तरह के भाषा से अपने ही लीडर को और उनकी बेटी को इस तरह की भाषा से सेक्सुअल अब्यूज किए जा रहे हैं। अभी अभी तक जितना मेरा नॉलेज में है इसका कोई कंडेमनेशन भी नहीं आया।
मैम ये कितने टाइम से?